केदारनाथ धाम समेत केदार घाटी की आपदा प्रभावित क्षेत्रों में राहत एवं बचाव कार्य आज पांचवें दिन भी निरंतर जारी रहा। सुबह मौसम साफ रहने पर लोगों को एयरलिफ्ट करने के अभियान में सेना के एमआई सेवनटीन और चिनूक का भी इस्तेमाल किया गया। एयरलिफ्ट किए गए यात्रियों को एमआई सेवनटीन ने चारधाम हेलीपैड और चिनूक ने गौचर हवाई पट्टी पर उतारा। वहीं लोगों को खोजने का काम भी जारी रहा। इसके लिए सेना के स्निफर डॉग्स की मदद ली गई। हालाँकि लिंचौली से रामबाड़ा क्षेत्र तक किए गए सर्च ऑपरेशन में किसी व्यक्ति के मिलने की पुष्टि नहीं हुई। इस बीच राजधानी देहरादून से पहुँचे शासन के उच्चाधिकारियों के दल ने आज केदार घाटी का हवाई और धरातलीय निरीक्षण किया। इस दल में आपदा प्रबंधन सचिव विनोद कुमार सुमन, लोक निर्माण विभाग के सचिव पंकज पांडे, गढ़वाल मंडलायुक्त विनय शंकर पांडे और लोक निर्माण विभाग के मुख्य अभियंता दयानंद शामिल रहे। इस दौरान उन्होंने क्षतिग्रस्त मार्गों का जायजा लेते हुए संबंधित अधिकारियों को सोनप्रयाग से गौरीकुंड के बीच वॉश आउट हुई सड़क को जल्द ठीक करने के लिए प्राथमिकता से प्लानिंग करने तैयार कर अविलंब कार्य शुरू करने के निर्देश दिए। निरीक्षण के बाद उच्चाधिकारियों ने केदारनाथ की पैदल यात्रा को 15 दिन के भीतर सुचारू करने के लिए सभी संबंधित विभागों से सुझाव मांगे। इसके लिए अनिवार्य पुनर्निर्माण कार्यों का एस्टीमेट तैयार करने के साथ ही दो से तीन दिन के भीतर कार्य शुरू करने के निर्देश दिए। वहीं केदार घाटी आपदा के बाद राहत व बचाव कार्यों के साथ तीर्थ यात्रियों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराने में केदार घाटी के जनमानस के साथ विभिन्न सामाजिक संगठनों का योगदान मिल रहा है। आज भी विभिन्न स्थानों पर तीर्थ यात्रियों को निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराया गया।